यूपीएससी के एग्ज़ाम में साइंस एंड टेक्नोलॉजी से या करंट अफेयर से हम देखें तो हमेशा दो साल का करंट अफेयर यहाँ से पूछता है। तो पहले अगर हम यूपीएससी की बात करें टू ट्वेंटी ट्वेंटी की या ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात करें तो दो साल का करंट अफेयर पढ़ना यहाँ पे मस्ट है। तो अभी हम टू थाउज़ेंड नाइनटीन के करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं, जो कि 2020 के लिए भी इम्पोर्टेंट है और 2021 के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो पहला जो टॉपिक है आज के करंट अफेयर का, फ़र्स्ट टॉपिक है elimination of the tuberculosis. Tuberculosis को हम शॉर्ट में टीबी भी बोलते हैं। टीबी इसलिए न्यूज़ में था, एलिमिनेशन ऑफ़ ट्यूबरकुलोसिस इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने अभी वर्ल्ड बैंक से 400 डॉलर मिलियन जो है मिलियन डॉलर जो है लोन ली। ये लोन इसलिए था ताकि वो जो ट्यूबरकुलोसिस है, जो टीबी है इंडिया में, उसको एलिमिनेट किया जा सके। तो ट्यूबरकुलोसिस के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में देखें तो ये एक तरीके की कम्युनिकेबल डिजीज़ है। कम्युनिकेबल डिजीज़ का मतलब है कि अगर एक पर्सन को हुआ है तो दूसरे पर्सन में ईजिली जो है सांस के थ्रू या एयर के थ्रू जो है उसमें ट्रांसफ़र हो सकता है, ठीक है। और जिसके वजह से होता है, जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है, उसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहला क्या कि ये it is a communicable disease और सेकेंड जो है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की वजह से होता है। और देखें तो ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट करता है, बॉडी के किस पार्ट में सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट करता है, तो ये सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट जो है लंग्स को करता है। टीबी सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट लंग्स को, को लंग्स को करता है। अगर लंग्स को करेगा तो इसको पल्मोनरी टीबी बोलते हैं। अगर ऐसा नहीं है कि सारे टीबी जो हैं वो लंग्स को ही इन्फेक्ट करते हैं, कुछ लंग्स को इन्फेक्ट नहीं भी करते हैं, ठीक है। और इंडिया में अगर टीबी के केसेस देखें तो इंडिया में टीबी का केसेस हाईएस्ट है। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा टीबी की बीमारी अगर देखें कहाँ पे मिलती है तो इंडिया में मिलती है, उसके बाद इंडोनेशिया में मिलती है, फिर थर्ड जो है वो चाइना में मिलती है। अगर हम वर्ल्ड के पूरे पॉपुलेशन की बात करें तो वन थर्ड पॉपुलेशन ऐसे होते हैं जो कि टीबी से ग्रसित होते हैं या टीबी की लग, जो बैक्टीरिया होती है इनको जो इन्फेक्ट करती है, कुछ को ज़्यादा इन्फेक्ट कर देती है तो टीबी की बीमारी हो जाती है और कुछ का इनिशियल स्टेज में ही ठीक हो जाता है। टीबी का सबसे मेन मुद्दा जो हमेशा न्यूज़ में रहता है वो इसलिए कि टीबी ड्रग रेजिस्टेंट हो चुकी है। ड्रग रेजिस्टेंट की बात करें तो जो टीबी के लिए जो दवाई यूज़ किया जाता है वो टीबी पे काम ही नहीं करता है। अगर टीबी पे यूज़ करने वाली दवाई, दो दवाई जो बहुत की फेमस है, जैसे कि रिफाम्पिसिन, अगर हम बोलें कि अगर ये काम करना बंद कर दे, रिस्पॉन्ड करना बंद कर दे, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, drug resistant, multi drug resistant TB. मतलब जब दो दवाइयाँ जो बहुत पावरफुल हैं अगर वो काम करना बंद कर दे तो उनको मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी बोलते हैं। अगर वो दो चार दवाइयों के प्रति अगर रेजिस्टेंट क्रिएट कर दे, मतलब कि आप दवाइयाँ खा रहे हो लेकिन आप ठीक नहीं हो रहे हो, इसका मतलब कि दवाइयाँ जो है वो आप पे इफेक्ट नहीं डाल रही है, तो ऐसे टीबी को बोलते हैं एक्सटेंसिवली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी, ठीक है, एक्सडीआर टीबी। और ये एक्सडीआर टीबी पिछली बार भी यूपीएससी में पूछा गया था कि एक्सडीआर टीबी क्या है, लोग इससे कंफ्यूज हो गए थे क्योंकि ये एक करंट अफेयर का टर्म है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है टोटली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी। तो पिछली बार जो पूछा गया था एग्जाम में एचडीआर टीबी, ठीक है, अब जो पूछे जाने का चांस है जो इस साल काफ़ी ज़्यादा था वो टोटली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी, मतलब दुनिया के हर दवाई, कोई भी दवाई हो, टीबी पे काम नहीं करता, मतलब कि टीबी जो है वो सारे ड्रग के प्रति रेजिस्टेंट हो चुका है, ठीक है। तो ये टीबी के बारे में था। नेक्स्ट जो एक डिक्लेरेशन हुआ था टीबी को लेके कि मॉस्को डिक्लेरेशन उसको बोलते हैं, इसका इसमें ये हुआ था कि टीबी को किस तरीके से ग्लोबल लेवल पे ख़त्म कर दिया जाए। एक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुआ था 2017 में टीबी को लेके, तो टीबी को ख़त्म करने की बात हुई थी और इसके अंतर्गत ही इंडिया की government, central government of India ने वर्ल्ड बैंक से पैसे लोन लिए ताकि वो टीबी को इंडिया में एलिमिनेट कर सके। ये हमारा एक टॉपिक था। सेकेंड टॉपिक है monkey pox virus. Monkey pox virus इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि हेल्थ मिनिस्टर सिंगापुर ने यह कंफर्म किया कि इंडिया में एक ऐसा व्यक्ति आया है जिसको कि मंकी पॉक्स हुआ है, ठीक है। मंकी पॉक्स एक तरीके की रेयर वायरल जूनोटिक डिजीज है। जूनोटिक डिजीज मतलब एक एनिमल से दूसरे एनिमल में पहुंचने वाला या एनिमल से ह्यूमन में पहुंचने वाला। अगर किसी एनिमल से ह्यूमन में पहुंच रहा है तो उसको जूनोटिक डिजीज बोलते हैं। और ये सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरिया में। अगर हम अर्थ की बात करें तो यहाँ पे अफ्रीका है, ठीक है, और अफ्रीका का जो वेस्ट पोर्शन वाला है, रेन फॉरेस्ट वाला पोर्शन है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा मंकी पॉक्स वायरस डिजीजेस पाई जाती हैं और ये ऑर्थोपॉक्स वायरस फैमिली से बिलोंग करता है। इट इज़ सेल्फ लिमिटिंग, मतलब कि अपने आप धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है, लेकिन ख़त्म भी कभी कभी ख़त्म नहीं होता। और इसकी जो ट्रांसमिशन होता है, हमने देखा कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में होता है, जूनोटिक है, मतलब कि पीपल टू पीपल या एनिमल टू पीपल में ट्रांसफ़र होता है। और इसका अभी तक कोई भी वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। तो जो वैक्सीन इसका यूज़ किया जाता है इसमें जो जो चिकन पॉक्स या स्मॉल पॉक्स वैक्सीन होता है, वही मंकी पॉक्स वैक्सीन में मंकी पॉक्स में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा पॉलीइथाइलीन टेट्राफ्थैलेट पेट। पेट जो है अभी हमने देखा कि सिंगल यूज जो प्लास्टिक था उसको बैन कर दिया गया, उसी में एक प्लास्टिक आता है जिससे कि बॉटलें बनती हैं, ठीक है। ये जो बॉटल्स बनती हैं ये प्लास्टिक की बनती हैं और 80% पेट बॉटल्स जो हैं वो रिसाइकल हो जाती हैं। रिसाइकल मतलब फिर से रीयूज़ किया जाता है उनको। तो इनको लेके भी काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि ये पॉलीएस्टर से बना होता है और ये भी एक तरीके की मतलब कि मोल्डेड प्लास्टिक बॉटल्स ही होते हैं, तो जो हेल्थ पे काफ़ी इफेक्ट डाल रहे हैं, ठीक है। और इनकी जो पैकेजिंग होती है, पैकेजिंग मटेरियल होती है, वो एक तो लाइट वेट होती है, फिर नॉन रिएक्टिव होती है, इकोनॉमिकल एंड जो है वो स्टार प्रूफ होता है। तो काफ़ी ये स्ट्रांग होता है, हाइजीनिक भी होता है, लेकिन फिर भी ये माना जा रहा है कि अभी तो नहीं, फ्यूचर में हो सके इससे खतरा बढ़ जाए, इसलिए पेड को जो है लेके काफ़ी न्यूज़ में ये टॉपिक आया हुआ था।
नेक्स्ट टॉपिक आता है new space India limited. New space India limited ISRO ने एक कमर्शियल आर्म जो है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड को इनकॉर्पोरेट किया 2019 में। और new space India limited limited का क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या एम है? तो इसका ये एम है कि under the department of space मतलब स्पेस के डिपार्टमेंट के अंदर ही कमर्शियली जो है रिसर्च और डेवलपमेंट वर्क होगा। मतलब कि जैसे स्पेस में भेजने के लिए अगर कोई वेपन चाहिए, स्पेस में भेजने के लिए अगर कोई सैटेलाइट चाहिए, ठीक है, कुछ भी चाहिए तो कुछ प्राइवेट कंपनियों से कोलाबरेशन करके उस चीज़ को बनाया जा सकता है और प्राइवेट कंपनियों से कोलाबरेशन करके उस चीज़ को बेचा जा सकता है। तो यही है। तो एनसीआईएल का ऑब्जेक्टिव है कि scale scale up industry participation in Indian space programme. मतलब अभी तक जो सिर्फ़ इसरो काम करती थी, जो भी जो है इसरो काम करती थी, जो बनाती थी स्पेस में अपना भेजती थी, तो इसमें किसी पार्टिसिपेट किसी प्राइवेट कंपनी को पार्टिसिपेट करने की बात की गई है कि प्राइवेट कंपनियाँ जो इसमें इजीली पार्टिसिपेट कर सकती हैं, लिंक कर सकती हैं, कोलैबोरेट कर सकती हैं। और ये इसका जो हेड क्वार्टर है वो बेंगलुरु में है। N I N S I L का फ़ंक्शन हमने देख लिया देख लिया कि ट्रांसफ़र टू द इंडस्ट्री, उसके बाद है लाइसेंस प्रोवाइड करना कि जो भी कंपनी इंडस्ट्री होगी उनको लाइसेंस प्रोवाइड किया जाएगा इसरो के द्वारा और वो सारे वेपन्स वगैरह बनाएँगे प्राइवेट सेक्टर के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट आता है India will have its own space station. India जो है कि अपना एक खुद स्पेस स्टेशन बनाना चाहता है, क्योंकि अभी तक एक जो, जो इंटरनेशनल जो स्पेस स्टेशन है वो इंडिया का नहीं है उसमें। तो चार पाँच कंट्री जो है मिल के एक स्पेस स्टेशन बनाई हुई हैं। तो इंडिया इंडिया का कहना है कि गगनयान के छोड़े जाने के बाद, गगनयान जो है ये फ़र्स्ट मैन मेड जो है कि मिसाइल है, फ़र्स्ट मैन मेड जो है कि सेट, सैटेलाइट है जिस पे छोड़ा जाएगा इसको, जि, जिसको G S L V mark three के द्वारा, व्हीकल के द्वारा इसको छोड़ा जाएगा और इसका जो लगभग 20 टन ये उठा सकेगा। और इसी मैन मेड के बाद ही इसने इंडिया ने प्लान किया कि ये जो है कि एक स्पेस स्टेशन बनाएगा जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़े तो ये एक जॉइंट प्रोग्राम है चार पाँच कंट्रियों का, नासा जो कि यूनाइटेड स्टेट का है, रॉस्कमोस जो कि रशिया का है, जाक्सा जो कि जापान का है, ईएसए जो कि यूरोप का है और सीएसए जो कि कनाडा का है। तो इस पाँच कंट्रियों का एक अपना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है जिस पर रिसर्च चलते हैं, जिस पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स किसी भी तरीके की रिसर्च हो, लोग जाते हैं और इस पर रिसर्च करते हैं। तो इसी तरीके की स्पेस स्टेशन इंडिया ने बनाने की बात कही। कब बनाएगा ये? गगनयान को छोड़ने के बाद, ठीक है। तो ये है। नेक्स्ट आता है solar mission Aditya L one. Aditya L one से पिछली बार सवाल पूछा गया था, इस बार भी आदित्य एल वन काफ़ी न्यूज़ में था, तो पूछा जाने का चांस है। तो ये लॉन्च किया गया था 2020 में, सोलर मिशन आदित्य एल वन 2020 में लॉन्च किया गया था और इसका ये 2020 में लॉन्च किया जाएगा ये कहना था। और इसका ये मोटिव था कि ये जो सन है, जो सूर्य है तो सूर्य का जो आउटर लेयर है उसको कोरोना बोलते हैं, क्योंकि यहाँ फ्लेक्सेस आते हैं, हीट फ्लेक्सेस आते हैं जो कि अर्थ पे और सारे प्लेनेट पे पड़ते हैं। तो इसके स्टडी के बारे में आदित्य एल को छोड़ा गया। तो याद रहे कि आदित्य एल को क्यों छोड़ा गया है? आदित्य एल को छोड़ा गया है ताकि कोरोना का, कोरोना पार्ट है सन का, उसको स्टडी कर सकें, ठीक है। और सेम एक मिशन छोड़ा गया है वीनस, वीनस छोड़ा जाएगा 2023 तक, जिसको प्लान किया गया है वीनस पे छोड़े जाने का। और इसका ऑब्जेक्टिव रहेगा कि वीनस जो सैटेलाइट, जो वीनस है प्लेनेट है, उसके बारे में, उसके एटमॉस्फेयर के बारे में, उसके टोपोग्राफी के बारे में स्टडी करने के लिए। तो आदित्य एल वन किसके लिए छोड़ा गया है? सन के लिए, आ, सन के लिए। और वीनस को छोड़ा जाएगा 2023 में, वीनस को छोड़ा जाएगा, वीनस जो है प्लेनेट उसके लिए छोड़ा जाएगा। तो ये पता रहे कि कौन सा जो है कि सैटेलाइट किस प्लेनेट के लिए छोड़ा गया है या छोड़ा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है टॉपिक पर एन पॉलीफ्लोराइल फ्लोरोकाइल, जिसको पीएफके भी बोलते हैं। ये काफ़ी न्यूज़ में था क्योंकि हम अपने घरों में जो बर्तन यूज़ करते हैं, काफ़ी बर्तनों में क्या होता है कि एक पेंटिंग होती है, उस पेंटिंग की वजह से कि कुछ उस पर चिपकता नहीं है, ठीक है। तो लेकिन इसका जो जिस चिपकता नहीं है, इसका बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी है कि वो फूड मटेरियल में धीरे धीरे निकल के जाता है और पॉइजनस होता है धीरे धीरे और फूड चेन में पहुंचता है इस तरीके से। तो कुकवेयर में ऐसे यूज़ होने वाले जो मटेरियल्स होते हैं वो हेल्थ के लिए काफ़ी हानिकारक होते हैं, इसलिए पीएफके के बारे में पूछेगा नहीं, बस पूछ सकता है पीएफए है क्या, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है blight disease in rice. Scientist ने अभी ब्लाइट डिजीज़ के बारे में अनकवर किया है। तो ब्लाइट डिजीज़ जो है वो एक जो कि राइजोक्टोनिया सोलानी है, फंगा फंजाई है जिसकी वजह से होता है। ये फंगल पैथोजन है और ये कॉज करता है seed blight disease in rice. Rice यहाँ पे इमेज में देख सकते हो कि राइस जो होता है उसके पत्तियों पे इस तरीके की डिजीज़ हो जाती है और जो पत्तियाँ जो हैं जो फोटोसिंथेसिस करती हैं उन्हीं में इस तरीके से प्रॉब्लम होगी। तो जो धान होता है, जो राइस होता है, उसमें ज़्यादा जो बढ़ोतरी नहीं हो पाएगी या ज़्यादा फल जो ग्रेन होंगे वो नहीं हो पाएंगे। तो इस तरीके से लगभग सिक्सटी परसेंट जो लॉसेस होता है राइस का इसकी वजह से हो जाता है, ठीक है। तो याद रहे कि इस किस क्या कौन सा डिजीज़ है, ये एक तरीके की फंगल पैथोजन डिजीज़ है, राइजोक्टोनिया सोलानी की वजह से होता है और यह राइस में होता है और इससे यील्ड जो है राइस की वो कम हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है युविका। युविका एक इसरो का इस जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उसका एक तरीके से हम देखें तो प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम उन स्टूडेंट के लिए है जिनको इंटरेस्ट है कि ताकि वो इसरो के बारे में, इसरो पे कैसे वर्क होता है उस पर थोड़ी स्टडी कर सकें। तो इसमें एक बैच बनाया गया है, फर्स्ट बैच बनाया गया है जिसमें 108 स्टूडेंट हैं और जाके इसरो में इसरो में किस तरीके से सैटेलाइट किस तरीके से क्या बनती है वो स्टडी करेंगे उसके बारे में, जिनको जो कि इसरो में जो कि इस तरीके से साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इंटरेस्टेड हैं। तो बेंगलुरु श्री हरिकोटा में इस, इसको स्थापित किया गया इस लेबोरेटरीज को, जहाँ पे स्टूडेंट जाके स्टडी करेंगे। यहाँ पे बस पता रहे कि यूविका है क्या, ठीक है। तो यूविका एक तरीके की जो है कि इंटर्नशिप प्रोग्राम है जो कि चलाया जा रहा है इसरो के द्वारा, ठीक है। तो ये जो है कि नेक्स्ट टॉपिक हमारा three horse test positive for glandular disease. Uttar Pradesh में तीन जो है कि जो घोड़े थे उनको एक ग्लैंडर डिजीज हो, हो गया था, जो मतलब कि ग्लैंड होता है, घेंघा रोग के पास में होता है, घेंघा रोग बोलते हैं, इन तरीकों की डिजीज उनको हो गई थी जिनका टेस्ट किया गया, ठीक है। टेस्ट करने के बाद उनका पता चला कि उनको एक तरीके की बैक्टीरिया की वजह से डिजीज हुआ था जिसका नाम है बैक्टीरियम बुरखोल्डेरिया मेलेई, ठीक है, जिनको इनको घेंघा रोग की तरह इनको बीमार किया था।